नमस्कार दोस्तों, मैं Pankaj Rawat स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का आपके अपने YouTube चैनल पर। सो फ्रेंड्स, यहां हमारी सेमेस्टर वन की एग्जामिनेशन सभी के सभी कोर्सेज के लिए हो चुकी हैं कंप्लीट एंड यहां स्टार्ट हो चुका है सभी कॉलेजेस में तकरीबन यहां सेमेस्टर टू एंड यहां सेमेस्टर टू स्टार्ट होने के बाद स्टूडेंट्स के दिमाग में काफ़ी ज़्यादा क्वेरी है यहाँ पे सेमेस्टर वन एंड सेमेस्टर टू को लेके, जिसके यहाँ पे कुछ वैलिड आंसर्स जो हैं वो मैं देने वाला हूँ आज के इस वीडियो में। सो फटाफट से आप सभी स्टूडेंट्स यहाँ पे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करके बने रहेगा वीडियो में एंड तक, ताकि यहाँ पे बताई हुई हर एक बात एकदम अच्छे से आप सभी स्टूडेंट्स को समझ में आ सके। इसके अलावा अगर आप हैं हमारे चैनल पर न्यू एंड पहली बार आए हैं हमारे चैनल पर, तो गुजरात यूनिवर्सिटी से रिलेटेड हर एक अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बिकॉज आप हैं गुजरात यूनिवर्सिटी की सबसे ज़्यादा अपडेट्स प्रोवाइड करने वाले यूट्यूब चैनल पर। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं यहाँ पे हमारा आज का ये वीडियो। सबसे first and the most controversial question से कि सेमेस्टर वन का जो रिजल्ट है हमारा ये यहाँ पे कब आने वाला है। अब यहाँ जिन स्टूडेंट्स की ऑफलाइन एग्जामिनेशन हुई है सेमेस्टर वन की, उन सबको तो फिर भी थोड़ा बहुत सब्र जो है वो यहाँ हो जाएगा, बट उनका क्या यहाँ पे जिनकी एग्जामिनेशन हुई थी ऑनलाइन, यहाँ पे लॉट्स ऑफ स्टूडेंट्स ऐसे भी थे कि जिन्होंने डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज की एग्जामिनेशन जो है गुजरात यूनिवर्सिटी सेमेस्टर वन की वो दी थी यहाँ पे ऑनलाइन, और ऑनलाइन एग्जामिनेशन को कंप्लीट किए हुए काफ़ी लंबा वक्त जो है फ्रेंड्स वो यहाँ पे बीत चुका है एंड अच्छा खासा टाइम यहाँ जो है वो ऑफलाइन एग्जामिनेशन को भी हो चुका है। सो ऐसे में स्टूडेंट्स दिमाग में क्वेश्चन यहाँ पे ये आता है कि सेमेस्टर वन का रिजल्ट जो है वो यहाँ पे कब अनाउंस होने वाला है। सो यहाँ अब से कुछ टाइम पहले मैंने एक वीडियो में बताया था कि गुजरात यूनिवर्सिटी ने ऐसा कहा है कि जो भी यहाँ पे आपके पेपर चेकिंग का काम है वो ऑलरेडी यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, चाहे यहाँ पे पेपर चेकिंग की बात हो ऑफलाइन एग्जामिनेशन की या फिर यहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन में जो भी आपने एमसीक्यूज आपके सबमिट किए हैं उसकी, सभी के सभी का रिजल्ट्स का काम जो है वो यहाँ हो चुका है अनाउंस। अब यहाँ अगर मैं बात करूँ गुजरात यूनिवर्सिटी के सभी कोर्सेज के सेमेस्टर वन के Result Date की, तो यहाँ जो एक्सपेक्टेड Result Date है वो फ्रेंड्स हमें देखने मिल सकती है सेमेस्टर वन के कुछ स्ट्रीम के कोर्सेज की डेट 15 टू 20 अप्रैल के बीच में स्टार्ट होती हुई। यहाँ सेमेस्टर वन के कुछ कोर्सेज ऐसे रहेंगे कि जहाँ पे स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ कम है तो यहाँ 15 टू 20 अप्रैल के बीच में सेमेस्टर वन के रिजल्ट्स जो हैं वो यहाँ पे आना हो जाएंगे स्टार्ट। मैं स्पेसिफिकली यहाँ बीकॉम की बात नहीं कर रहा, बिकॉज बीकॉम जो है इसके अंदर स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ ये देखने मिल सकता है कि बिटवीन 20 टू 27 ऑफ अप्रैल जो है आपको बीकॉम सेमेस्टर वन का जो रिजल्ट है ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों ही एग्जामिनेशन का वो यहाँ पे आता हुआ दिखेगा। बट जैसा कि मैंने कहा कि बिटवीन 15 टू 20 अप्रैल सेमेस्टर वन के कुछ कोर्सेज जो हैं ऐसे कि जिनका यहाँ पर रिजल्ट अनाउंस होता हुआ हमें दिख जाएगा। अब रिजल्ट जब यहाँ अनाउंस होगा तो कैसे रिजल्ट को चेक करना है इसके रिगार्डिंग स्पेसिफिक वीडियो जो है वो आपको यहाँ मिल जाएगा, तो कोई भी दिक्कत जो है वो आपको यहाँ पर रिजल्ट के टाइम पर नहीं होने वाली।
सो यहाँ दो डेट्स को आप मान के चलिएगा। फर्स्ट मैंने कहा कि कुछ कोर्सेज ऐसे रहेंगे सेमेस्टर वन के जिनका रिजल्ट जो है वो हमें यहाँ पे आता हुआ दिखेगा between 15 to 20 April and यहाँ स्पेसिफिकली बीकॉम की मैं बात करूँ तो 20 टू 27 ऑफ अप्रैल के बीच में जो है वो रिजल्ट आता हुआ हमें दिख सकता है। या फिर यहाँ ये भी देखने मिल सकता है कि भाई फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल के पहले भी जो है वो कुछ कोर्सेज के रिजल्ट जो है वो यहाँ अनाउंस हो जाएँ। जैसे कि अगर मैं बात करूँ बी एड सेमेस्टर वन की या फिर मैं यहाँ पे बात करूँ बी सी ए सेमेस्टर वन की, तो यहाँ ऐसे कुछ कोर्सेज के जिसके अंदर स्टूडेंट की स्ट्रेंथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम है, तो ऐसे रिजल्ट जो हैं वो हमें जल्दी आते हुए यहाँ पे दिख सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेमेस्टर वन के जो भी रिजल्ट्स थे उनकी बात तो यहाँ पे मैंने कर दी है, कब से लेके कब तक जो है वो आपको आपका रिजल्ट आते हुए यहाँ पे दिख सकता है। स्पेसिफिक डेट आज तक कभी भी गुजरात यूनिवर्सिटी की ओर से नहीं आई है फ्रेंड्स, तो यहाँ कोई भी इंसान आपको स्पेसिफिक डेट प्रोवाइड नहीं कर सकता कि भाई कब स्पेसिफिक डेट को जो है वो रिजल्ट यहाँ पे आपका आएगा। जैसे गुजरात बोर्ड के अंदर होता है कि भाई स्पेसिफिक रिजल्ट की डेट जो है वो दी जाती है, बट गुजरात यूनिवर्सिटी के अंदर यहाँ पे ऐसा नहीं देखने मिलता, तो कोई स्पेसिफिक डेट आपको नहीं देखने मिलेगी। जो टाइम पीरियड मैंने यहाँ पे आपको बताया है उसके बीच में आपका रिजल्ट आता हुआ आपको यहाँ दिख सकता है। होप सो कि फर्स्ट वाला पॉइंट जो है ये आपको यहाँ पे एकदम क्लियर हो गया होगा। बात करता हूँ यहाँ पे मैं सेकंड पॉइंट की, जहाँ पे स्टूडेंट्स के दिमाग में क्वेश्चन था कि सेमेस्टर टू की जो गुजरात यूनिवर्सिटी की एग्जामिनेशन है, यानी कि एक्सटर्नल हमारी जो एग्जामिनेशन है वो यहाँ पे कब होगी सभी के सभी कोर्सेज के लिए। तो यहाँ पर बता दूँ कि गुजरात यूनिवर्सिटी के डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के लिए सेमेस्टर टू की एग्जामिनेशन जो है ये फ्रेंड्स यहाँ पे ऑर्गेनाइज हो सकती है मई के लास्ट वीक में। जो मई का हमारा लास्ट वीक आएगा उसके अंदर यहाँ जो है वो आपको आपकी एग्जामिनेशन जो है वो स्टार्ट होते हुए दिख सकती है, जिसके रिगार्डिंग जो भी यहाँ अपडेट है वो आपको मिड में जो है वो दे दी जाएगी, यानी कि फिफ्टींथ ऑफ मे के आसपास जो है वो हमें यहाँ पता चल जाएगा कि भाई स्पेसिफिकली कौन सी डेट से एग्जामिनेशन जो है वो स्टार्ट हो रही हैं। बाकी यहाँ पे मई का थर्ड वीक या फिर लास्ट वीक जो है तब तक आपकी एग्जामिनेशन जो है गुजरात यूनिवर्सिटी की यहाँ पे सभी के सभी कोर्सेज के लिए वो यहाँ स्टार्ट हो जाएगी। तो ये डेट्स के बारे में भी मैंने आपको यहाँ बता दिया कि भाई कब से लेकर कब तक के बीच में जो है वो एग्जामिनेशन यहाँ सेमेस्टर टू की देखने मिल सकती है गुजरात यूनिवर्सिटी की। आगे यहाँ बात कर लेते हैं हम सेमेस्टर टू के इंटरनल एग्जामिनेशन की, जहाँ स्टूडेंट के दिमाग में यहाँ क्वेश्चन ये भी है कि सेमेस्टर टू के एग्जामिनेशन इंटरनल जो है कॉलेज की वो यहाँ पे कब होती हुई हमें देखने मिलेगी, एंड ये जो एग्जामिनेशन है ये होगी यहाँ पे ऑनलाइन या फिर होगी ऑफलाइन। तो यहाँ ज़्यादातर कॉलेजेस ऐसे हैं कि जिन्होंने यहाँ पे उनकी डेट्स जो है इंटरनल एग्जामिनेशन की वो यहाँ पे उन्होंने अनाउंस कर दी है, जो कि यहाँ पे अप्रैल सेकंड वीक, थर्ड वीक या फिर अप्रैल का लास्ट वीक जो है इसके बीच में कभी भी कॉलेजेस ने जो है वो अपने हिसाब से एग्जामिनेशन जो है वो अरेंज करी हुई है। अब यहाँ डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर कि वो यहाँ ऑनलाइन एग्जामिनेशन कंडक्ट करते हैं या फिर कंडक्ट करते हैं ऑफलाइन। जो कि यहाँ ऑनलाइन एग्जामिनेशन वाला मोड है वो कॉलेज को काफ़ी ज़्यादा ईजी लगता है, तो ज़्यादातर कॉलेजेस जो हैं वो ऑनलाइन मोड में ही एग्जामिनेशन लेंगी। और कुछ कॉलेजेस ऐसी हो सकती हैं कि जो चाहें कि भाई उनके स्टूडेंट्स अच्छे से प्रिपरेशन करें उनकी आने वाली गुजरात यूनिवर्सिटी के एग्जामिनेशन के लिए, तो वो कॉलेजेस यहाँ पे ऑफलाइन एग्जामिनेशन जो है वो भी यहाँ कंडक्ट कर सकती है, क्योंकि आने वाली गुजरात यूनिवर्सिटी की एग्जामिनेशन जो है वो 99.99% हमें कंपलसरी ऑफलाइन ही होती हुई दिखेगी सेमेस्टर टू के लिए। तो यहाँ पर आपको सेमेस्टर टू के अंदर गुजरात यूनिवर्सिटी में ऑनलाइन वाला ऑप्शन जो है वो यहाँ देखने नहीं मिलेगा।
तो आपको यहाँ पे कंप्लीटली प्रिपेयर रहना है ऑफलाइन एग्जामिनेशन मोड के लिए ही गुजरात यूनिवर्सिटी में। आप कुछ कॉलेजेस यहाँ पे ये भी करेंगे कि भाई स्टूडेंट्स की यहाँ पे ऑफलाइन एग्जामिनेशन या फिर ऑनलाइन एग्जामिनेशन कोई भी एग्जामिनेशन ना लें, उसके बदले स्टूडेंट्स को यहाँ जो है वो असाइनमेंट लिखने को दिया जा सके। अब यहाँ हवा में तीर बिल्कुल भी मैं नहीं छोड़ रहा हूँ, बिकॉज काफ़ी ज़्यादा कॉलेजेस ऐसी हैं कि जिन्होंने उनके स्टूडेंट्स को असाइनमेंट्स जो है वो भी यहाँ लिखने के लिए दिए हुए हैं। तो यहाँ कुछ कॉलेजेस ये भी कर सकते हैं कि भाई असाइनमेंट्स जो हैं वो यहाँ लिखने के लिए दे दी जाए और कोई भी एग्जामिनेशन जो है वो इंटरनल में कंडक्ट ना की जाए। बाकी जैसा कि मैंने कहा कि गुजरात यूनिवर्सिटी के सेमेस्टर टू के एग्जामिनेशन में कंपलसरी ऑफलाइन होती हुई जो है वो यहाँ हमें देखने मिल सकती है। तो होप सो इंटरनल एग्जामिनेशन वाला फंडा जो था ये भी आपके दिमाग में यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। लास्ट कंक्लूजन में बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा कि यहाँ वक्त जो है हमारे पास काफ़ी ज़्यादा कम है और उसके सामने कोर्स जो है फ्रेंड्स वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है। यहाँ पर बीकॉम सेमेस्टर टू के स्पेसिफिकली मैं बात करता हूँ, उनका यहाँ पर जो भी सब्जेक्ट लिस्ट है वो मैं प्रोवाइड कर दूंगा अपने टेलीग्राम पर। टेलीग्राम चैनल पर अगर आप नहीं जुड़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने लिंक दे दी है, वहाँ से आप जुड़ पाएंगे टेलीग्राम चैनल पर, जहाँ से आपको लिस्ट जो है सेमेस्टर टू के सब्जेक्ट्स का वो यहाँ मिल जाएगा। तो सभी कोर्सेज के लिए इतना आपको याद रखना है कि भाई यहाँ टाइम हमारे पास काफ़ी ज़्यादा कम रहेगा और कोर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो मेहनत आपको यहाँ पे अच्छी खासी करनी होगी। यहाँ पर जितनी भी क्वेरीज निकल रही थी सेमेस्टर वन एंड सेमेस्टर टू की, होप्स हो कि वो सारी क्वेरीज जो है वो मैंने यहाँ पे सॉल्व कर दी होंगी। इसके अलावा भी अगर आपको यहाँ पे दिमाग में कोई डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर मुझे बताइएगा, आपकी कमेंट का स्पेसिफिकली रिप्लाई करने की यहाँ पे कोशिश जो है वो मैं करता रहूँगा। फिलहाल के लिए फ्रेंड्स इतना ही रखता हूँ मैं आज की इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, बाकी के दोस्तों के साथ कर दीजिएगा इस वीडियो को शेयर, एंड हमारे चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना यहाँ बिल्कुल भी ना भूलें, बिकॉज जैसा कि मैंने कहा कि गुजरात यूनिवर्सिटी की हर एक अपडेट सबसे ज़्यादा जो है वो हम यहाँ प्रोवाइड करते रहते हैं। बस तो फ्रेंड्स इतना ही रखता हूँ आज की इस वीडियो में, मिलते हैं जल्दी ऐसे ही किसी इंपॉर्टेंट सी वीडियो के साथ में। तब तक thank you so much, जय हिंद, वंदे मातरम।